Hello friends, welcome back to Amrita Academy. So in today's video we will discuss about some short and smart phrases and words to enhance our English speaking. So friends, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो स्मॉल स्मॉल फ्रेजेस होते हैं या फिर कुछ वर्ड्स होते हैं जिनकी हेल्प से हम इंग्लिश को अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हैं, और जो लोग बिगिनर्स हैं स्पेशली उनके लिए तो ये वीडियो बहुत यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि हम इसमें ऐसे कुछ वर्ड्स या फिर आप कह सकते हैं फ्रेजेस का यूज़ करने वाले हैं जो कि हर इंग्लिश बोलने वाला व्यक्ति डे टू डे लाइफ में यूज़ करता है। For example, sure, exactly, you know, anyway, you won't believe, in fact, actually. So इस टाइप के जो आपने वर्ड्स सुने होंगे कि डे टू डे लाइफ में, यहाँ तक कि कुछ लोग तो इनका यूज़ अगर वो एक सेंटेंस बोल रहे हैं तो उसमें भी बहुत बार यूज़ कर लेते हैं। तो आइए देखते हैं हम इनका वन बाय वन क्या मीनिंग होता है, कब इन्हें यूज़ किया जाता है, ये सारी डिटेल्स हम देख लेते हैं। सो sure का मतलब होता है ज़रूर, अवश्य, निश्चित, पक्का, विश्वसनीय या फिर निस्संदेह। ओके, सो sure का यूज़ कब करते हैं? सबसे पहली बात, इट्स एन एडजेक्टिव, यह एक एडजेक्टिव होता है। ओके, एडजेक्टिव वो होता है जो कि नाउन की विशेषता बतलाता है। मीन्स अगर हम पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो sure एक एडजेक्टिव है। ओके, जिसका मीनिंग होता है completely confident that one is right और विदाउट एनी डाउट। जब कोई व्यक्ति कंप्लीटली राइट होता है, निस्संदेह हम उसे कह सकते हैं कि ये व्यक्ति जो कह रहा है इट इज़ कंप्लीटली राइट, तो आप sure का यूज़ करते हैं। सो मीन्स पक्का विश्वास होना कि सामने वाला सही है। अगर कोई सामने वाला ऐसी बात कह रहा है जिससे आप भी सहमत हैं तो आप कह सकते हैं sure. ओके, सो इसके सिनोनिम्स देख लेते हैं। सबसे पहले सिनोनिम्स मतलब जो इसका जैसा समान अर्थ रखते हैं, जैसे सर्टेन मीन्स निश्चित, डेफिनाइट का मतलब भी निश्चित होता है, एश्योर मीन्स आश्वस्त और फर्म मीन्स दृढ़। ये सब इसके सिनोनिम्स कहलाते हैं। एंटोनिम्स डिस्कस कर लेते हैं। डाउटफुल, जब कोई व्यक्ति संदिग्ध हो, जब कोई चीज़ें क्लियर ना हो, अनश्योर हो, अनिश्चित हो, ड्यूबिरस हो मीन्स संदिग्ध हो, या फिर अनसर्टेन हो, अनिश्चित हो, तो यह सब sure का एंटोनिम मीन्स उल्टा अर्थ रखने वाले वर्ड्स होते हैं। तो sure के अब हम एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जिससे और क्लियर हो कि ये कब यूज किया जाता है। If nobody loves you be sure it's your own fault. Means यदि कोई आपसे प्यार नहीं करता है तो सुनिश्चित करें कि यह आपकी गलती है। ओके, तो यहाँ पर sure हमने यूज किया है सुनिश्चित करें या फिर निश्चित करें बोलने के लिए। तो आपको वर्ड क्लियर हुआ कि sure का यूज कब होता है और सेंटेंस आपने देखा, इफ नोबडी लव्स यू, अगर कोई आपसे प्यार नहीं करता है, बी sure, तो यह सुनिश्चित करें इट्स योर ओन फॉल्ट, कि यह आपकी ही गलती है। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस देख लेते हैं। I am sure you can do an excellent job next time. I am sure you can do an excellent job next time. Okay, sure कैसे बोलना आपको, आप ध्यान से प्रोनाउंसिएशन को सुनते जाइए। Sure, Okay, मुझे यकीन है कि आप अगली बार एक उत्कृष्ट काम कर सकते हैं। मीन्स जब आपको किसी पर भरोसा होता है, यकीन होता है, तब भी आप क्या कहते हैं, I am sure that you can do this work. So इस तरह से हम sure का यूज करते हैं। सेकंड है हमारा वर्ड एग्जैक्टली, जिसका मीनिंग होता है एकदम सही, पूर्ण रूप से, पूरी तरह, हर तरह से, हर मामले में या सौ प्रतिशत। यह एक एडवर्ब होता है। एडवर्ब पार्ट ऑफ स्पीच का वो पार्ट होता है जो कि वर्ब की विशेषता बतलाता है। इसका मीनिंग होता है it is used to emphasize the accuracy of a figure. Okay, किसी भी फिगर की एक्यूरेसी को बताने के लिए यूज होता है। जब किसी का किसी आंकड़े की शुद्धता पर जोर दिया जाता है तब उस टाइम पे इसका यूज करते हैं। जैसे अभी अभी कही गई बात से सहमत होने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। सपोज आपके किसी फ्रेंड ने आपसे कोई बात कही कि यार ये इसके बारे में ऐसा मुझे लग रहा है, तो आपको भी अगर वो चीज़ लगेगी तो आप उससे सहमत करेंगे, आप उससे एग्री करेंगे, तो आप बोलेंगे एग्जैक्टली, मीन्स तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, जब हम पहले सिनोनिम्स समझ लेते हैं कि इनके जैसा मीनिंग रखने वाले वर्ड्स कौन-कौन से होते हैं, तो एग्जैक्टली के जैसा मीनिंग रखता है प्रिसाइजली मीन्स यकीनन, एंटायरली मीन्स पूरी तरह से, एब्सोल्युटली पूर्ण रूप से, या फिर कंप्लीटली पूरी तरह। ये सब एग्जैक्टली के सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स डिस्कस कर लेते हैं। इनएक्यूरेटली मीन्स गलत ढंग से, इनएग्जैक्टली मीन्स अशुद्ध रूप से, डाउटफुली जब किसी संदेहास्पद चीज के बारे में बात करें तो हम डाउटफुली कहते हैं, इनकम्प्लीटली मीन्स अधूरा। तो यह सब होते हैं एग्जैक्टली के अपोजिट वर्ड्स। ओके, इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं so that everything will be clear. It's exactly the way I thought it would be. It is exactly the way I thought it would be means यह बिल्कुल वैसा ही है जैसा मैंने सोचा था कि यह होगा। जब हमने बिल्कुल यहाँ पर बोला तो उसके लिए हमने एग्जैक्टली वर्ड का यूज़ किया। यह बिल्कुल वैसा ही है, it is exactly the same जैसा मैंने सोचा था, means as I thought. Okay, so इस तरह से आप अपने सेंटेंसेस खुद भी बना सकते हैं। आपको जहाँ पर एग्जैक्टली का यूज़ करना है, कहाँ करना है, जहाँ बिल्कुल बोलना है। Next example is the train arrived exactly at seven o'clock. Means हमने जब एग्जैक्ट टाइम दिया, मीन्स पिन पॉइंट टाइम दिया, तब हमने एग्जैक्टली का यूज़ किया। जैसे ट्रेन ठीक सात बजे पहुंची, ओके, ना तो सात से पहले ना सात के बाद। जब वो करेक्ट सात बजे पहुंची तो हम या तो हम करेक्ट एट सेवन ओ क्लॉक बोलते या फिर हमने एग्जैक्टली बोला। एग्जैक्टली बिल्कुल, बिल्कुल पिन पॉइंट, बिल्कुल सही, सौ प्रतिशत सही, तो तब हम यूज़ करते हैं एग्जैक्टली का। Next word is you know. Phrase बोल सकते हैं इसे, तुम्हें पता है, क्या तुम्हें पता है, क्या तुम जानते हो। तो इस तरह से हम कहते हैं जब तुम्हें पता है, तुम जानते हो, कब कहते हैं? अक्सर लोग बातें करते समय कहते हैं कि तुम्हें पता है उसने क्या किया, तुम्हें पता है उसने ये किया, तुम्हें पता है आज क्या हुआ। तो उसी जगह पर हम इंग्लिश में you know कहते हैं। जैसे you know उसने मुझे यह कहा, you know हम कल वहाँ गए थे। तो इस तरीके से हम you know का इस्तेमाल करते हैं। ओके, सो एक एग्जाम्पल से और क्लियर हो जाएगा। Do you know your way home from here, क्या आप यहाँ से अपने घर का रास्ता जानते हैं? Do you know, क्या आप जानते हैं योर वे, आपके घर का रास्ता, होम फ्रॉम हियर। सो इस तरह से आप you know का यूज करते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। Do you know who you are talking to, means क्या आप जानते हैं कि आप किससे बात कर रहे हैं? Do you know who you are talking to, जिससे आप बात कर रहे हैं क्या आप उसे जानते हैं? सो, इस तरह से हम you know का यूज करते हैं। Okay, so next is anyway. Anyway means चाहे जैसे भी, किसी ना किसी प्रकार, कैसे भी, वैसे भी, चाहे जो हो, किसी तरह से। इस तरह का जब कोई मीनिंग होता है तब हम यूज करते हैं एनीवे का। सो, इन्हें नो मैटर व्हाट या फिर इन सम वे या फिर वॉट एवर की तरह से भी प्रयोग किया जा सकता है। ओके, इसी तरह से जैसे हमने अभी एनी वे बोला तो हम कह सकते हैं नो मैटर व्हाट मीन्स चाहे जो भी हो, इन सम वे मीन्स किसी भी तरीके से ये हो जाए, या वॉट एवर चाहे जो हो। तो इस तरह से एनी वे की को भी यूज़ करते हैं, बाकी के भी जो भी मैंने वर्ड्स बोले वो भी यूज़ किए जाते हैं। I must do it anyway means किसी भी तरह से मुझे इसे करना होगा। जब कोई काम हमारे ऊपर होता है और हम कहते हैं कि anyhow I have to do this, तब हम कह सकते हैं that I must do it anyway. Okay, anyhow, anyway, ये सारे वर्ड्स जो होते हैं ये अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे जैसे आप इंग्लिश बोलेंगे, सेंटेंसेस बनाएंगे, आपको ऑटोमेटिकली याद आ जाएगा कि यहाँ पर हमें एनी वे बोलना है, एनी हाउ बोलना है। Okay, next example is the water was cold but I took a shower anyway. The water was cold but I took a shower anyway means पानी ठंडा था लेकिन मैंने किसी तरह से नहा लिया। Okay, means anyhow I took a shower, मैंने किसी तरह से नहा लिया, पानी तो ठंडा था पर मैंने किसी तरह से नहा लिया। तो जब हमें किसी तरह से बोलना हुआ तो हमने एनीवे का यूज़ किया। Next is you wouldn't believe means आपको विश्वास नहीं होगा। सो you wouldn't believe का एग्जाम्पल देख लेते हैं। You wouldn't believe but a film actor committed suicide. जब कोई ऐसा घटना होती है जिस पर हमें विश्वास ना हो तो हम कैसे वर्ड को यूज़ करते हैं, यहाँ पर किस सेंटेंस को यूज़ करते हैं? You wouldn't believe means आपको यकीन नहीं होगा। जब भी कोई शॉकिंग ऐसी खबर है या फिर हमें लग रहा है कि सामने वाला जब इसे सुनेगा तो उसके भी दिमाग में धक्का पहुंचेगा कि अरे ये क्या हो गया, तब हम कहते हैं कि you would not believe but a film actor committed suicide means आपको विश्वास नहीं होगा पर एक फिल्म अभिनेता अभिनेता ने आत्महत्या कर ली। सो, इस तरह की शॉकिंग न्यूज़ जब दी जाती है तो उससे पहले हम you wouldn't believe बोलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। You will not believe the amazing mind of Shakuntala Devi. You will not believe the amazing mind of Shakuntala Devi. Shakuntala Devi के अद्भुत दिमाग पर आपको यकीन नहीं होगा। जब कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम कर देता है, जब कोई जीनियस होता है तो नॉर्मल लोग उन्हें नहीं समझ पाते हैं। तो ऐसी ही कहानी जो हमने शकुंतला देवी मूवी में देखी है अभी लेटेस्ट में, तो अगर हम उनके ऊपर यह सेंटेंस बनाए तो हम कह सकते हैं you will not believe the amazing mind of Shakuntala Devi. Means उनके ब्रेन को समझ पाना संभव ही नहीं था, तो हम क्या कहते हैं, यह संभव ही नहीं है। You would not believe, आपको यकीन ही नहीं होगा कि उनका जो माइंड है वो बहुत अमेजिंग है। हम उस टाइम पर भी you wouldn't believe का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा word in fact. In fact means वास्तव में। जब हमें अपने सेंटेंस में और डिटेल इंफॉर्मेशन देनी होती है तब हम इनफैक्ट का यूज़ करते हैं। मीन्स सपोज मैंने कोई सेंटेंस अभी बोला और उसके बाद में मुझे उसको और डिटेल में बताना हुआ, तब मैं इनफैक्ट का यूज़ करूँगी, मीन्स जिसका मतलब होता है वास्तव में या असल में। एग्जाम्पल देखते हैं और क्लियर हो जाएगा। I thought he would not come but in fact he came. I thought he would not come means मुझे लगा कि वह नहीं आएगा, बट in fact ही केम, पर वह आ गया। तो हमने पहले तो एक सेंटेंस बोला और जब हमने उसी से रिलेटेड और थोड़ी इन्फॉर्मेशन आगे की डाली तो हमने इनफैक्ट को वहाँ पर ऐड कर दिया। उसी तरह से एक और सेंटेंस देखते हैं, she had to go but in fact she did not want to go. She had to go but she but in fact she did not want to go means उसे जाना पड़ा, वास्तव में वह जाना नहीं चाहती थी। मीन्स समटाइम्स ऐसा होता है कि हमें ज़बरदस्ती कोई करता है कि आपको जाना पड़ेगा, मीन्स उसे जाना पड़ा, वास्तव में क्या था, उसका मन तो नहीं था कि वो जाए। तो हमने यहाँ पर क्या बोला, she had to go, उसे जाना पड़ा, बट in fact पर वह she did not want to go, जाना नहीं चाहती थी। तो इस तरह से पहले सेंटेंस में और थोड़ी इन्फॉर्मेशन ऐड करी हमने दूसरे सेंटेंस को बोलकर, और जिसमें हमने स्टार्ट करा उसे इनफैक्ट से। ओके, क्लियर हुआ? नेक्स्ट वर्ड इज actually. वास्तव में, दरअसल या सचमुच बोलने के लिए हम actually का यूज़ करते हैं। actually का यूज़ तब किया जाता है जब हमने जो अभी-अभी कहा उसे और करेक्ट वे में हम कहना चाहते हैं। ओके, जो हमने अभी सेंटेंस या स्टेटमेंट कहा, जब हमें उसे और करेक्ट वे में बतलाना होता है तब हम actually का यूज़ करते हैं। जैसे किसी ने हमसे पूछा कि क्या आप स्टूडेंट हो, तो आप कहेंगे no I am not a student, I am a doctor actually. Okay, समझ में आया आपको? एक और एग्जाम्पल देखते हैं, she looks young but she is actually fifty. Means she looks young means आपको पहले तो क्या लगा कि वो तो बहुत यंग दिखती है, but she is actually fifty. तो आपने क्या करा, जो आपका सेंटेंस था उसको और करेक्ट वे में बोला, but she is actually means दरअसल वास्तव में तो वह फिफ्टी की है पर वो लगती यंग है। ओके, सो वह युवा दिखती है लेकिन वास्तव में वह पचास की है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं, the garment business is actually his bread and butter. ठीक है, कोई व्यक्ति गारमेंट का बिजनेस करता है तो यह तो एक इन्फॉर्मेशन हो गई कि उसका गारमेंट का बिजनेस है, बट इसमें एक और ऐड हुई इन्फॉर्मेशन मीन्स और करेक्टली उसे बोला गया कि वो गारमेंट का बिजनेस क्यों करता है, क्योंकि ये उसकी रोजी रोटी है। तो क्या हुआ, जो पहला सेंटेंस था उसको और करेक्ट वे में कहा गया कि वो उसकी रोजी रोटी है इसलिए वो गारमेंट का बिजनेस करता है। The garment business is actually his bread and butter, कपड़ा व्यवसाय वास्तव में उसकी रोजी रोटी है। सो इस तरह से हम actually वर्ड का यूज़ करते हैं।
I hope आपको जो भी वीडियोस में हमने अभी वर्ड्स लिए वो काफ़ी अच्छे से समझ में आए होंगे। उन सभी का डे टू डे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस है। अपनी इंग्लिश को फ्लुएंट बनाने के लिए आपको इंग्लिश के हर वर्ड को एनालिसिस करना ज़रूरी है, उन्हें यूज़ करना ज़रूरी है, ताकि आप जब भी इंग्लिश को फ्लुएंटली बोलें आपको पता हो कि कौन सा वर्ड कहाँ पर यूज़ किया जाता है। Okay, so that you can make your English effective. Thank you so much for watching this video.
If you like this video, give it a thumbs up by clicking the like button and remember to subscribe this channel by clicking the subscribing button to get my latest lessons right here on YouTube. Happy learning, and I will see you in another lesson soon. Till then, bye, take care and have a nice day.